योगी सरकार में उत्तर प्रदेश की ध्वस्त कानून व्यवस्था लगातार सुर्खियों में बनी हुई है, जिसके कारण अपराध मुक्त यूपी का दावा करने वाली सरकार की अब धज्जियां उड़ रही हैं और विपक्ष सरकार पर सवाल खड़े कर रहा है। अब इस बार ललितपुर में हुई दर्दनाक घटना के चलते योगी सरकार घिर गई है। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार का दूसरा कार्यकाल शुरू हो चुका है, लेकिन जब से सीएम योगी ने दोबारा सत्ता संभाली है, तब से सरकार विवादों में घिरी हुई है, जिसका कारण है यूपी से आने वाली दिल दहला देने वाली खबरें। उससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि राज्य में जब से योगी सरकार आई है, ज्यादातर मामलों में कानून की रक्षा करने वाले ही आरोपी बने हैं, जिसको लेकर योगी सरकार पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इसी बीच अब एक और मामले ने सरकार को घेर लिया है और वो मामला है ललितपुर का, जहां तेरह वर्ष की किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया और ये घिनौना काम करने वाले कोई और नहीं, पुलिसकर्मी ही हैं, जिससे एक बार फिर पूरी यूपी पुलिस शर्मसार हो रही है और उसकी छवि पर एक और काला धब्बा लग गया है। दरअसल ललितपुर के पाली में रहने वाली एक नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म हुआ और जब वो अपने साथ हुए जुर्म की शिकायत करने थानेदार के पास पहुंची तो आरोप है कि थानेदार ने उसके साथ दुष्कर्म किया। अब इस पूरे मामले में एक बार फिर योगी सरकार सवालों के कटघरे में खड़ी हो गई है और अब कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल पीड़िता के परिवार से मुलाकात करने पहुंचेगा, जबकि बीते दिन नेता प्रतिपक्ष और सपा प्रमुख अखिलेश यादव पीड़िता के परिवार से मिलने पहुंचे थे, जहां उन्होंने योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा था। इसके अलावा आज एक बार फिर सपा प्रमुख ने सरकार को घेरा। उन्होंने सवाल उठाया कि क्या जिस थाने में घटना हुई है उस थाने पर बुलडोजर चलाया जाएगा? अब सरकार बुलडोजर कब चलवाती है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। हालांकि मामले में कार्रवाई जारी है, लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिसमें यूपी पुलिस की हैवानियत सामने आई है। अभी हाल ही में गैंगस्टर की बेटी की जान जाने के मामले में भी पुलिस घिरी हुई है और आरोप है कि पुलिस ने ही पीट पीट कर उसकी जान ले ली है। db live की रिपोर्ट।